नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को अपने YouTube channel top GK study में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं बिहार कांस्टेबल की जो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट निकली हुई है, उसी से हम बिहार के जीके लेके आए हैं डे वन, जिसमें हम आपको 50 एमसीक्यू शेयर करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, बिहार में कितने प्रमंडल है? जी दोस्तों, बिहार में कुल कितने प्रमंडल है बताइए। अगर आप सबको किसी भी क्वेश्चन आंसर याद है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। क्वेश्चन वन का सेवन, क्वेश्चन वन का एट, इसी हिसाब से आप कुछ भी कर सकते हैं। अगर आप कमेंट का मतलब आंसर देते हैं तो आपको आधा से ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे ही याद हो जाता है। तो चलिए आप बताइए बिहार में कितने प्रमंडल हैं? तो आपका आंसर बिहार में कुल नौ प्रमंडल है। जी दोस्तों, नौ प्रमंडल बिहार में है और कौन-कौन से है वो आप देख सकते हैं। पटना, तिरहुत, सारण, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर और मगध, ये नौ ठो प्रमंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार की राजधानी कहाँ है? बिहार की राजधानी कहाँ है बताइए दोस्तों। आप सभी को पता होगा बिहार की राजधानी पटना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ है? बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ है? तो आप सभी को आंसर पता होगा बिहार का उच्च न्यायालय पटना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप सबको दोस्तों किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगर आपको लास्ट तक अच्छा लगे तो like and comment and share जरूर करिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का राजकीय भाषा क्या है? दोस्तों बिहार का राजकीय भाषा हिंदी व उर्दू है। हिंदी व उर्दू बिहार का राजकीय भाषा है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है? बिहार का राजकीय वृक्ष दोस्तों पीपल है। पीपल बिहार का राजकीय वृक्ष है, जो कि आप सभी को आंसर पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का राजकीय पुष्प क्या है? बिहार का राजकीय पुष्प क्या है? कमल, गेंदा, गुलाब या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता होगा दोस्तों बिहार का राजकीय पुष्प गेंदा है, जो कि पीला पीला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का राजकीय पशु क्या है? बिहार का राजकीय पशु क्या है? गाय, बैल, भैंस या घोड़ा? आपको सभी को दोस्तों आंसर किसी को भी पता होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों बिहार का राजकीय पशु बैल। बैल बिहार का राजकीय पशु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का राजकीय पक्षी। बिहार का राजकीय पक्षी क्या है? दोस्तों बिहार का राजकीय पक्षी हंस, मुर्गी, कोयल या गोरैया। तो आपका आंसर हो जाएगा गोरैया। गोरैया बिहार का राजकीय पक्षी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों बिहार दिवस कब मनाया जाता है? अगर बिहार के हैं तो आप सभी को पता होगा बिहार दिवस कब मनाया जाता है। तो 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, बिहार में कुल कितने जिले हैं? बिहार में कुल कितने जिले हैं? बिहार में 32, 34 या 36 या 38। तो आप सभी को पता है बिहार में कुल 38 जिले हैं। जी दोस्तों, बिहार में कुल टोटल 38 जिले हैं, जो कि आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में कितने अनुमंडल हैं? जो कि आपको थंबनेल पर भी हम दिए हुए हैं, आपको पता होगा। बिहार में कुल कितने अनुमंडल हैं? तो बिहार में कुल 101 यानी 101 अनुमंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितना है? बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितना है? तो आपको पता होगा दोस्तों, बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या 21 है। 21 विश्वविद्यालय है अपना, और इसमें संख्या 21 है, जो कि आपको कांस्टेबल में अगर ये क्वेश्चंस आए तो फटाफट 21 जरूर आप मारिएगा। बिहार में विश्वविद्यालय की संख्या 21। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला बताइए कौन सा है? बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है बताइए? बेगूसराय, दरभंगा, पटना या मधुबनी? तो फटाफट मार दीजिएगा पटना। पटना जनसंख्या के मामले में सबसे ज़्यादा है बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन है? बिहार में सबसे कम जनसंख्या, ज़्यादा पटना और कम, कम के बात करें तो फटाफट मार दीजिएगा दोस्तों मुंगेर, शेखपुरा या सीतामढ़ी या खगड़िया। तो आपका आंसर हो जाएगा फटाफट शेखपुरा। शेखपुरा सबसे कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो आपका आंसर हो जाएगा मुंगेर। मुंगेर बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला, कम। अगर ज़्यादा के बात करते हैं दोस्तों तो देखिए बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला गोपालगंज, और सबसे कम, कम में मुंगेर, और सबसे ज़्यादा में कौन हो जाएगा? तो गोपालगंज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन है? साक्षरता दोस्तों, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला की बात करते हैं तो आपका रोहतास आ जाता है सर्वाधिक में, और सबसे कम के बात करते हैं साक्षरता वाला जिला तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, बताइए कौन सा होगा? गया, पूर्णिया, या समस्तीपुर या खगड़िया। तो सबसे कम में आपको हो जाएगा पूर्णिया। अगर आंसर आप सभी को पता होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन है? बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन है? तो बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला के बात करते हैं दोस्तों तो आपका आंसर हो जाएगा किशनगंज। किशनगंज बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार में सबसे कम, देखिए सर्वाधिक में आ गया किशनगंज और सर्व, और सबसे कम में कौन सा होगा? सबसे कम वर्षा वाला जिला, बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन है? तो बताइए। तो आपका आंसर औरंगाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फटाफट करते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के, बिहार में सबसे ठंडा वाला जिला कौन है? बिहार में सर्वाधिक ठंडा वाला जिला गया है, गया सर्वाधिक ठंडा वाला जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार में सबसे बड़ा नगर कौन है? बिहार में सबसे बड़ा नगर भागलपुर, दरभंगा, मधुबनी या पटना? तो आपको पता होगा अपना सबका कैपिटल पटना, यानी पटना सबसे बड़ा नगर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या है? बताइए, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या है? तो आपका आंसर हो जाएगा बौद्ध मठ। बौद्ध मठ मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार में नमक सत्याग्रह कब आरंभ हुआ? बिहार में नमक सत्याग्रह दोस्तों कब आरंभ हुआ बताइए। 6 फरवरी 21 या 6 फरवरी 1929 या 15 अप्रैल 1930 या 7 अप्रैल 1932। बताइए दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपका आंसर हो जाएगा 15 अप्रैल 1930। जी दोस्तों, 15 अप्रैल 1930 को हमारा नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ था, 15 अप्रैल 1930। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग प्रस्तुत कब की गई थी? तो आपका आंसर बताइए दोस्तों, बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग कब की गई थी? तो आपका आंसर हो जाएगा 1906, 1906 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन कब हुआ था? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बताइए दोस्तों, 1504 या 1540 या 1580 या 1600। तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों 1540। 1540 बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बिहार विधानसभा में, बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चंस पहले आपको फायरमैन में भी पूछा हुआ है क्वेश्चन है और दो तीन एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, काफी भी भी क्वेश्चन है और आप सभी को याद कर लीजिएगा अगर याद नहीं होगा तो, और अधिकतर को तो याद होगा हमको लगता है, नहीं याद होगा तो जरूर देख लीजिएगा। तो बताइए बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों बिहार विधानसभा में आपका 243 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो बिहार से लोकसभा के लिए कुल 40 सदस्य चुने जाते हैं। 40 सदस्य बिहार में लोकसभा के लिए चुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 1916, 1917 या 1918 या 1921? बताइए दोस्तों, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? अगर आप लोग सभी को किसी का आंसर अगर ज़्यादा लगे तो हम इनका नेक्स्ट वीडियो में नाम भी शेयर करेंगे। तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1916 में हुई थी दोस्तों, 1916 में पटना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? बताइए दोस्तों, बिहार में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा 16। 16 सीटें बिहार में विधानसभा के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ था? बताइए, झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा 15 नवंबर 2000। 15 नवंबर 2000 को झारखंड बिहार से अलग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, बिहार और उड़ीसा का विभाजन कब हुआ था? दोस्तों बिहार और उड़ीसा का विभाजन कब हुआ था बताइए। तो आपका आंसर हो जाएगा बिहार और उड़ीसा। बिहार और उड़ीसा का विभाजन 1936 ईस्वी में हुआ था, 1936 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार सोशलिस्ट पार्टी की संस्थापक कौन थे? बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक जयप्रकाश नारायण थे। जयप्रकाश नारायण बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? तो आपका आंसर हो जाएगा बाबू महेश्वर प्रसाद। बाबू महेश्वर प्रसाद बिहार प्रमुख समाचार पत्र के संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी गया। बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1922 का अधिवेशन हुआ था? तो गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? बिहार में किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों सहजानंद सरस्वती। सहजानंद सरस्वती के द्वारा बिहार में बिहार में किसान सभा की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार प्रांतीय किसान, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किस सन में हुआ था? बिहार प्रांतीय सभा का गठन किस सन में हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा मार्च उन्नीस सौ उनतीस, मार्च उन्नीस सौ उनतीस में। नेक्स्ट है, बिहार बंगाल से कब पृथक हुआ था? बिहार बंगाल से कब पृथक हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों बिहार बंगाल से उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ बारह को पृथक हुआ था बाईस मार्च। इसी चलते दोस्तों बाईस मार्च को मनाया जाता है बिहार दिवस। बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को बिहार बंगाल से पृथक हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बिहार के नेता कौन थे? बताइए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बिहार के नेता कौन थे? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों कुंवर सिंह। कुंवर सिंह बिहार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता थे कुंवर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया? बताइए, पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया? तो आपका आंसर हो जाएगा शेरशाह। जी दोस्तों, शेरशाह ने पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? जी बताइए, लोकप्रिय सुल्तान, बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? शेरशाह सूरी, बख्तियार खिलजी, इब्राहिम लोदी या अलाउद्दीन खिलजी? तो आप सभी को पता होगा बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? तो शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय का वैभव किसके हाथों में नष्ट हुआ है? बताइए दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय का वैभव किसके हाथों नष्ट हुआ है? तो आपका आंसर कौन सा है पता होगा? तो आपका आंसर इन्हीं चारों में से एक है जो आपका आंसर सामने में दिख रहा है, Bakhtiyar Khilji. Option number A, Bakhtiyar Khilji Nalanda विश्वविद्यालय का वैभव हाथों का नष्ट हुआ था। नेक्स्ट है, किस काल में बिहार की राजनीतिक शक्ति, शैक्षिक और सांस्कृतिक गरिमा खंडित हुई है? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर क्या है बताइए? मुगल साम्राज्य या गुप्त काल या मध्यकाल या इनमें से कोई नहीं? तो आपका आंसर हो जाएगा मध्यकाल, मध्यकाल में। नेक्स्ट है, किस मुगल शासक ने, जी दोस्तों, किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम बिहार को अपने साम्राज्य में मिलाया था? तो आपका आंसर है दोस्तों बाबर, जहांगीर, अकबर या हुमायूं। तो बताइए, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अकबर।
मुगल शासक के सर्वप्रथम बिहार के अपने साम्राज्य में मिलाया था अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? तो पाटलिपुत्र के संस्थापक उदयन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र में स्थित पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना हुआ था? बताइए, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल किसका बना हुआ था? ऐसा ऐसा क्वेश्चंस आपको बहुत सारा कंफ्यूजन में देगा दोस्तों। अगर आप नहीं पढ़ के जाइएगा और तुक्का मारिएगा ना तो अधिकतर आप ईंटें मारिएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना हुआ था? इसी चलते दोस्तों पढ़ना बहुत जरूरी है। तो आपका आंसर हो जाएगा लकड़ी का। लकड़ी का बना हुआ था दोस्तों, चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः लकड़ी का बना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। पाटलिपुत्र में इनमें से किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो आपका आंसर क्या है बताइए। पाटलिपुत्र में किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो अपना दोस्तों याद होगा आपको कौन सा है, चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य है आपका जो पाटलिपुत्र में सर्वप्रथम राजधानी बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। जी दोस्तों, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा 9 मई अठारह सौ अंठावन को। 9 मई अठारह सौ अंठावन को कुंवर सिंह का देहांत हो चुका था, जो कि काफी वीर पुरुष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? तो आपका आंसर होगा रांची। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र था जो कि रांची में नरेंद्र मोदी ने काफी बहुत बड़ा अच्छे इनका गार्डन बना है दोस्तों, और काफी अच्छा है, जरूर देखिएगा। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? तो आपका आंसर है रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका लास्ट क्वेश्चन आ चुका है, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का क्या नाम था? चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का क्या नाम था? तो आपका बताइए दोस्तों, इनमें से कौन सा आंसर होगा? चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का क्या नाम था बताइए। तो आप सभी का आंसर आ चुका होगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए हम भी बता देते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम चाणक्य था। तो दोस्तों हमारा यहीं पर डे वन खत्म हुआ। अगर आप लोग सबको अच्छा लगा हुआ हो तो हमारे टॉप जी के स्टडी को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करिएगा। और दोस्तों हम एक बात बताना चाहते हैं कि ये टॉप जी के स्टडी जो है उनका हम नाम चेंज करके आर भी जी के स्टडी ट्वेंटी फोर सेवन रखूँ, तो आप लोग सबको क्या है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा कि ये नाम ठीक है कि नहीं चैनल का। अगर ये चैनल आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो हम आप ही सबके लिए अभी चैनल नाम नहीं बदले हैं। अगर आप लोग सबको मन करता है दूसरा चैनल होना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।